तू ही सागे, तू ही सागे है तू ही किनारा डूंडता है तो किसका सहारा चीतना वदू असर कारक्छे शाताब्दी दिन 24 एप्रील ओगनी सोविस श्री माताजी कायम माटे भारत बधार्या लेखन अने पठन पद्रायु वच्राजानी प्रकाशन फुल्चाब समयनी आरपार प्रतिशुक्रवार सोवर्ष पहला पन एक भयंकर महामारी नो विश्वय सामनो करे लो जापानना टोक्यो माज प्रतिदिन आ रोगनो चेप लागवाना सेक्रो नवा केस नूंधा तहादा अने जने ए रोग लागू पड़तो एक नियम रूपे त्रीजे दिव से मृत्यू पांटा था रोगी जो त्रीजो दिवस काढ़ी नाखे तो साथ दिवस पची एने सारू थाई जतू महर्शी श्री अरुबिंद ना योग पन्थना सहप्रवासी श्री माताजी ये पोताने गूड विध्यानी सहाई थी एरोग ना चेप थी पोताने जातने सुरक्षित राखी हती तथा एरोग अंगे ना विचार मात्र थी श्री माताजी पोते अरगा रहा हाथा परन्तु तेमनी साथे रहती एक व्यक्ती श्री माताजी ने सतत पूछे रागती हती मां आ महामारी नी पाचल काई शक्ती रहे लिया शे आम सतत प्रश्न माताजी सामे थता करतो अने एक दिवस माताजी ने ए शहर ना बीजा छेडा सुधी मुसाफरी करवानी जरूर पड़ी ट्राम मां तेवोए मुखागल बुर्खो धारन करेला लोकोने जोया छेवटे श्री माताजी पोतेज पोतानी जहात ने इच्छा विनाज पुछवा लागया साचेज आ बीमारी छेश एमनी पाचल कई शक्ती असे अने तेवो गरे पाचा फर्या त्यारे पोतेज ए बीमारी नो भोग बन्या रोगना लक्षणों नो चेप लागताज श्री माताजी भारे ताव मां पटकाए पड़्या तेवो ने जान करया वगर जडोक्टर ने बुलावा मावया परंतु श्री माताजी ए डोक्टर नो के तेम निदवा लेवानो इनकार करी दिदो कारण के तेवो पोतानी आंतरिक शक्ती वडेज ए रोग सामे लड़ी लेवा मांगता हता श्री माताजी पोतानी जातने सतत ए प्रश्न पुछता रहा क्या बीमारी पाच्वल कई शक्तिक कारिय करी रही छे पची जे बन्यू तेनू ताद्रिश्य वरणन श्री माताजी ए पोताना शब्दो मां करियू छे बीजा दिवसने अंते हुँ जारे एकली पड़ी रही हती त्यारे में स्पष्ट पणे एक स्वरूप छोयू जना मस्तकनो एक भाग कपायलो हतो एक स्वरूप जोर थी मारी चाती उपर चड़ी बेठू तेमज मारी शक्ती चुस्वानो प्रहत्न करवा लाग्यू मैं सारी रिते एने जोय लिदू अने पची तुर्तज मने ख्याल आवी गयो के हूँ मरवानी अनी उपर छू ए स्वरूप मारी समग्र जीवन शक्ती ने चूसी रहू हतो हूँ सम्पूर्ण पणे मारी पथारी साथे जड़ाई गयती हलन चलन वगर गहन बेभान अवस्थामा हूँ हाली शक्ती नहती अने ए स्वरूप मने पोतानी तरप सतत सतत केची रहू हतो मने लाग्यूं कहवे अंद नजिक छे पची में मारी गूड शक्तिनों उप्योग कर्यो मैं एने जबर्दस्त लड़ता पी अने एने पाचुँ धकली देवा मां मने सफरता मड़ी जिने लईने ए पची त्याज रही ना शक्यूं अने हुँ जागी गई थोड़ी वार पची एक जाबानीज मित्र श्री माताजिने मलवा आवया हता अने तेवजे कही बन्यू हतू ते तुर्तत समझे गया हता तेमने ज माताजीने जणावियू हतू कि रोग एका एक नियंत्रन मा आवी गयो छे अने हवे मृत्यू थता ना थी श्री माता जिये पोताना ए मित्र ने तेमनो अनुबो कही संब्लावे हतो अने ए मित्रे बीजा लोकोने पन ए विशेवात करी हती अमुक समाचार पत्रोये तो आ प्रसंग अंगे लेखो पन प्रसिद्ध कर्या हता ए महामारीनो गूड कारण माता जिये आ मुझब समझाव्यू छे प्रथम विश्वयुद्ध दरिम्यान गणा युवान तेमाच सशक्त सैनी को पोताना शरीर नी बहार फिकाई गया हता अने तेमने ए वातनू भाहन पन नहतूं के तेवो शारीरिक रिते मृत्त्यू पामे आशे अने तेवो पोतानू गुमावेलू जिवन उनह प्राप्तकरवा माटे अविक्चारी पने मरणिया बनी प्रहत्नो करी रहाता परिना मे तेवो लोई चुसनार वागोळो बनी गया पचि या वागोळो ना वातावरण मा जहे पन द्यक्ति आवती के तरज तेने ए रोग लागू पड़ी जतो अने आसाईनी को मानो कोई एक जो ए द्यक्ति उपर हुमलो न करे तोज ए द्यक्ति बची शक्ती बाकी ना बड़ा अनिवार यपने मरी जता हाता आप्रसंग उपर छेवटनी टिपणी करता माता जी ये उमेरी होतू कि चेतना निश्चिंत पने दवाना पड़ीकां करता वधू असर कारग छे आम आजनी कोरोनानी महमारी टाने सो वर्ष पहलानी स्पेनिश फ्लूनी भायानक महमारी नुस्मरण श्री माताजी नी चेतनाना संदर बे थयूं पन आजे शताप दी दिन छे 24 एपरिल 29 ना रोज श्री माताजी छेवटे पोताना अंतेम धेयनी प्राप्ती अर्थे कायम माटे पोंडी चेरी पाछा आवी पहुँच्या तेमनु वहान जारे पोंडी चेरी नी नजिक आवी पहुँच्यूं त्यारे श्री माताजी ने एक विलक्षन अनुभूती थाई श्री माताजी कहये छे हुझ आज परहती दर्यामा मने कोई वस्तू अपैक्षित नहती पची एका एकाज अच्छानक पोंडी चेरी थी लगबग बे दर्याई माईलना अंतरे हवानु वातावन बदलाए गईू वातावरन नी स्थूल प्रकारनी गुनवत्ता बदलाए गई ते परिवर्तन येटलू स्पोष्ट हतू कि मने समझाई गईू कि आमे श्री अर्विंद ना आभा मंडलमा प्रवेशी रहाचिये आएक स्थूल प्रकारनी बवतिक अनुबोती हती पन एदिव्य संकेत तो श्री माताजी आज थी सो वर्ष पहना आजनी तारिक है विस्मी एप्रिलना रोज क्यारेई परत न फरवाना दृढ्ड संकल पसाथे भारतनी भूमी पर बढार्या हता श्री माताजी नी चेतना शक्ती नी विश्व समस्त ने आजे फरी जरूरत छेत्यारे केवल पर आथनाँ एक आधार छे ओ पड़्चाया अने भ्रांती उगली जाओ ओ पढचाया अने भ्रांती उगली जाओ ओ वेदना जांकी थाई जा अद्रुश्य थाई जा परम प्रभू शू तू त्या नथी हे परम प्रभू शू तू त्या नथी जय मा तू ही सागे है तू ही किनारा डूंडता है तो किसका सहारा डूंडता है तो किसका सहारा जाए तो किसका सहारा